धाट महिश्वरी समाज की और से महिश्वरी भवन में स्रावन मास को लेकर आयुजित की जा रही सिव महापुराण कथा का समापन रविवार को हुआ कथावाचन करते हुए कथावाचक संत लक्षमंदास महाराज ने रक्षा बंदन पर्व की महता पर प्रकाश डाला कालक्रम में कथावाचक का अभिनंदन किया गया साथ ही भामाशाओं का सम्मान किया गया धात महिश्वरी भवन में एक महिने तक धर्म की गंगा भयाने बाद रईवार को पूर्णी मा की अफसर पर शिव महापुरान कथा का समारो पूर्वक समापन किया गया थाट मैश्वरी समाज की और से माईश्वरी भवन में श्रावन मास को लेकर शिव महापुरान क anthrop का आयूजन किया जा रहा था कथावाचन करते हुए कथावाचन संत लक्षमंदास महाराज ने एक महाथ तक सिव महापुरान का महात में बताया इस दोरान हजारों सधालों ने कथावा श्रवन का लाब दिया रभीवार को आई जित हुए समापन समारों में कथावाचंग संत लक्षमनदास महाराज ने स्रावनी पूचिया और रक्षा बंदन पर महत्वप पर प्रकाश डाला कारक्रम को कई वक्ताओं ने समभूजित किया इस दोरान थाट महिश्वरी समाज की और से कथावाचंग संत लक्षमनदास महाराज का अभिननदन किया गया इसके साथ ही कारक्रम में सहयोग करने वाले भामासाओं और कार्यकरताओं का समाज के परदादी कारियों से भहुमान किया गया कारक्रम में सैक्रों की संख्या में श्रदालू मौजुद थे